लग तो आईसार आये कि पवन सिंग भी एग्रेमेंट में फहुंच चुके हैं नमस्कार दोस्तो मैं धननजी कुमार इसी के बारे में हम बाचित करने वाले हैं इस वीडियो में वीडियो को एंड तक देखते रहे हैं और जो लोग मेरे चैनल को भी तो सस्क्राइब नहीं किये हैं वो लोग कर लें क्योंकि हमारे चैनल पर भश्परी का हर खबर सबसे पहले आता है तो दोस्तो पवन सिंग का गाना धन्या एजान इस गाने का पोश्टर आये हुए लगबग 6-7 दिन हो गया और पवन सिंग ने अपने दर्सकों से माफी भी मांगे थे लेकिन पवन सिंग के बताय हुए डेट पे भी गाना आप सभी के बीच नहीं आया पवन सिंग के हिसाब से आजी गाना आप सभी के बीच आने वाला था माली जी इस गाने में कुछ गड़बड है तो दूसरा गाने को रिलिच कर देना चाहिए था इसके बदले में और लग तो ऐसा रहा है कि पवन सिंग भी एगरिमेंट में फस चुके हैं लेकिन ऐसा नहीं है पता ना किया प्रोबलम है कि गाने को आप सभी के बीच नहीं रिलिच किया जा रहा है कुछ न कुछ जरूर प्रोबलम है जो कि साप साप नहीं बताया जा रहा है और पवन सिंग का गाना इसी बज़े से आप सभी के बीच नहीं आ रहा है माली जी एडिटिंग में कोई गलबड़ी होगा तो ये सब काम एक दिन में कम्पलीट हो जाता है और पवन सिंग को अब तक गाने को रिलिज कर देना चाहिए था क्योंकि अब नवरातर भी आने वाला है और पवन सिंग के चाने वाले लोग भी गाने का इंतिजार कर रहे हैं कि पवन सिंग का गाना कबर लिज होगा और यह लोग पता ना किया नो टंकी कर रहा है कुछ समझ में भी नहीं आ रहा है बाकी इसके बारे में आप सभी का क्या काना है हमें नीचे केमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और हमारे इस वीडियो का प्लोग पुरा ज़रूर देखिएगा और दोस्तो बश्परी के पाउश्टर पॉंसिंग का वीडियो पसंद है तो ज़र ज़र लाइक करें केमेंट करें सेर करें सब्सक्राइब करें धन्यवाद दोस्तो